नमस्कार दोस्तो योगरे.com के यूटीब चैनल योग आयरवेदर टिप्स में आपका स्वागत है और आज हम लोग बात करने वाले बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक जो है बेट वेटिंग को लेके बेट वेटिंग यानि की बिस्तर गीला करना ये बेट वेटिंग दोस्तो सोते समय पेशाप करने की समस्या है जो की हर दूसरे बच्चे में दिखाई देती है तीन साल से उपर के बच्चों के साथ ता ये परिशानी कई बार बड़ों में भी मिलती है जो की बड़ी परिशानी का कारण बन जाती है और लजजत होना पड़ता है बड़ों को इसके क वर्द हैं या बच्चे तो इसके और भी अन्य कारण हो सकते हैं दोस्तों जैसे कि आपका स्मॉल यूरीनली ब्लेडर जो है आपका जो यूरीन ब्लेडर है वो उसका साइज छोटा है और सोते समय पिशाब निकल जाता है ब्लेडर में इंफेक्शन होने पर भी समस्या होती ह तो भी बिस्तर गीला करने की समस्या से वो ग्रसित हो सकता है तो आईए जानते हैं कि ये समस्या है तो इसको घरेल उपचार क्या है कैसे हम अपने घर में अपनी जो ओशुदियां जो अवेलेबल हैं उससे इस समस्या का निदान करें और हमें चाहें बच्चे हैं या व्र के बीजों को निकाल कर उसके स्थान पर काली मिर्च का पौडर डालकर दो तीन मुनक्का सुबह खाली पेट खिलाने से भी बहुत फाइदा होता है दोस्तों काले तिल का एक चमश पौडर दूद के साथ सेवन कराने से तो बहुत ही उत्तम लाब होता है एक अक रोड और क गंटे पहले दूद में शेहत मिला कर पिलाना है बड़ो को यदि ये समस्या है दोस्तों तो उसका सामना कैसे करें तो इसके लिए एक चमश ताजी आवले का रस एक चौथाई चमश हल्दी पौडर एक चमश शेहत मिला कर सुबह खाली पेट लेने से ये समस्या दूर हो यदि आप बड़े हैं तो आप पहला वाला उपाई ज़रूर अपना है बड़ों के लिए जामुन की गुटली जो की डाइबिटीस के पेशन्ट है उनके लिए जामुन की गुटली का एक चम्मच चूम गरम पानी के साथ तुबह शाम सेवन कराने से बहुत फायदा होता है एक गिलास दूद में चार खजूर चुवारे डालें और एक चौथाई चम्मच खल्दी का पाउडर डाल कर उबा लें और रात को सोने से पहले अगर उसे पी लें तो ये समस्या बिल्कुल 100% ठीक हो जाती है आप इसे अपने घर पर बना सकते हैं सारी जो चीज़े हैं आपके घर में आपकी किचिन में अवेलेबल हैं किन्तो कुछ ध्यान देने वाली बाते हैं दोस्तों घरल उपचार करते समय चावल, केला, खाली, दूद, मठा या लस्ती का सेवन आपको बंद करना होगा तरल यानि कि लिक्विट पदार्तों का सेवन रात के समय आपको बिल्कुल नहीं करना होगा बच्चों को रात का भूजन तास से आट बजे के बीच में खिला दे अगरे समय से बच्चों के साथ है सोने से एक घंटे पहले कुछ भी तरल पदार्त ना ले रात को बिस्तर गीला करना आपका बिल्कुल पंद हो जाएगा ये सो प्रतिश्यत गारेंटी है तो लाइक करें हमारे इस वीडियो को और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शेर करें इस इंफोर्मेशन को बने दोस्तों